हेलो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स मैं Suman YouTube channel India old age में आपका वेलकम करती हूँ। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम शैव संप्रदाय के बारे में महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिएगा, इससे पहले वाले वीडियोज़ में हमने इतिहास किसे कहते हैं, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, वैदिक काल और आपके, आपका महाजनपद काल और मगध जो महाजनपद था उसका मौर्य वंश, इन सब के बारे में अच्छे से जानकारी प्राप्त कर ली थी। तो देखिएगा, यदि आप लोगों ने हमारा YouTube channel India old days subscribe नहीं किया तो सब्सक्राइब करें ताकि आपको परीक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त हो सके। तो पढ़ते हैं हम शैव संप्रदाय। शैव धर्म, शिव भक्ति के विषय में प्रारंभिक जानकारी सिंधुघाटी से प्राप्त होती है। सिंधुघाटी के बारे में पढ़ चुके हैं और इसी प्रकार से ऋग्वेद के बारे में पढ़ चुके हैं। तो ऋग्वेद में शिव से साम्य रखने वाले देवता को रुद्र कहा गया है, ठीक है। ऋग्वेद क्या कहता है कि भाई शिव से समानता रखने वाला देवता रुद्र कहा गया है। महाभारत में शिव का उल्लेख एक श्रेष्ठ देवता के रूप में हुआ है। मेगस्थनीज ने ईसा पूर्व चौथी शताब्दी में शैव मत का उल्लेख किया है। दक्षिण भारत में शैव धर्म का प्रचार नयनार या आडियार संतों द्वारा किया गया। ये संस्था में तिरसठ थे। इनके श्लोकों के संग्रह को तिरुमेडी तिरुमुडै कहा जाता है, जिसका संकलन नम्बि - अण्डाल - नम्बि ने किया था। इस संप्रदाय के अनुयायियों को पंचार्थिक कहा गया। इस मत के प्रमुख सैद्धांतिक ग्रंथ पाशुपत सूत्र हैं। शैव संप्रदायों का प्रथम उल्लेख पतंजलि के महाभाष्य में शिव भागवत नाम से हुआ। शैव धर्म ये एक संप्रदाय के रूप में था। इसका प्रारंभ शुंग सातवाहन काल से हुआ, जो गुप्त काल में चरम सीमा तक पहुंच गया था। अर्धनारीश्वर तथा त्रिमूर्ति। त्रिमूर्ति कौन थे? ब्रह्मा, विष्णु और महेश अर्थात शिव, ठीक है। इनकी पूजा गुप्तकाल में आरंभ हुई। समन्वय की यह उदार भावना गुप्तकाल की विशेषता है। अर्धनारीश्वर की मूर्ति शिव तथा पार्वती के परस्पर तादात्म्य पर आधारित थी। ऐसी पहली मूर्ति का निर्माण गुप्तकाल में हुआ। लिंग पूजा का प्रथम स्पष्ट उल्लेख मत्स्य पुराण में हुआ है। महाभारत के अनुशासन पर्व में भी लिंगोपासना का उल्लेख है। हरिहर के रूप में शिव की विष्णु के रूप में सर्वप्रथम मूर्तियां गुप्तकाल में बनाई गई। शिव की प्राचीनतम मूर्ति गुडीमल्लम लिंग रेनगुंटा से मिली है।
कौषितकी तथा शतपथ ब्राह्मण में शिव के आठ रूपों का उल्लेख है, चार संहारक के रूप में तथा चार सौम्य रूप में, ठीक है। शैव संप्रदायों का प्रथम उल्लेख पतंजलि के महाभाष्य में शिव भागवत नाम से हुआ। कश्मीरी शैव शुद्ध रूप से दार्शनिक तथा ज्ञानमार्गी था। इसके कापालिकों के घृणित क्रियाकलापों की निंदा की गई है। वसुगुप्त इसके संस्थापक थे। शिव को उन्होंने अद्वैत कहा है। वामन पुराण में शैव संप्रदाय की संख्या चार बताई गई है, जो इस प्रकार से है। शैव संप्रदाय कितने थे? चार थे। तो देखिएगा, शैव, पाशुपत, कापालिक और कालामुख, ठीक है। तो वामन पुराण में शैव संप्रदाय की संख्या चार बताई गई है, जो कौन कौन से हैं? शैव, पाशुपत, कापालिक और कालामुख। सबसे पहले अपन पढ़ते हैं शैव संप्रदाय। तो इस संप्रदाय के अनुसार कर्ता शिव हैं, कारण शक्ति तथा उपादान बिंदु है। इस मत के चार पाद या पास जो बंधन कहलाते हैं वो हैं, चार पाद हैं, चार बंधन हैं, वो विद्या, क्रिया, योग और चर्या तथा तीन पदार्थ हैं, वो कौन से? पति, पशु और पास। ये तो आपका हुआ शैव संप्रदाय। अगला आता है पाशुपत संप्रदाय। यह संप्रदाय शैव मत का सबसे पुराना संप्रदाय है। इसके संस्थापक लकुलीश या लकुटीस थे, ठीक है, लकुलीश या नकुलीश, ओके। तो लकुलीश या नकुलीश थे, जिन्हें भगवान शिव के 18 अवतारों में से एक माना जाता है। इस संप्रदाय के अनुयायियों को पंचार्थिक कहा गया है। इस मत के प्रमुख सैद्धांतिक ग्रंथ पाशुपत सूत्र हैं। पाशुपत संप्रदाय का गुप्तकाल में अत्यधिक विकास हुआ। इसके सिद्धांत के तीन अंग हैं, पति अर्थात स्वामी, पशु, आत्मा, पास, बंधन। तो पशुपति के रूप में शिव की उपासना की जाती थी, ठीक है। अगला संप्रदाय आता है कापालिक संप्रदाय। कापालिकों के इष्ट देव भैरव थे, जो शंकर का अवतार माने जाते थे। यह संप्रदाय अत्यंत भयंकर और आसुर प्रवृत्ति का था। इसमें भैरव को सूरा और नरबली का नैवेद्य चढ़ाया जाता था। इस संप्रदाय का मुख्य केंद्र श्री शैल नामक स्थान था, जिसका प्रमाण भवभूति के मालती माधव में मिलता है। अगला संप्रदाय आता है कालामुख संप्रदाय। इस संप्रदाय के अनुयायी कापालिक वर्ग के होते थे, किंतु वे उनसे भी अधिक अतिवादी तथा प्रकृतिवादी थे।
शिव पुराण में उन्हें महाव्रतधर कहा गया है। इस संप्रदाय के अनुयायी नरकपाल में भोजन, जल तथा सुरापान करते थे, ठीक है, और शरीर पर भस्म लगाते थे। लिंगायत संप्रदाय दक्षिण भारत में, जो कर्नाटक में है, भी शैव धर्म का विस्तार हुआ। इस धर्म के उपासक दक्षिण में लिंगायत या जंगम कहे जाते थे। बसव पुराण में इस संप्रदाय के प्रवर्तक अल अलभ प्रभु एवं उनके शिष्य बसव का उल्लेख मिलता है। ठीक है, तो ये आपका हुआ शैव संप्रदाय। आगे के वीडियोज में हम आपको और भी अच्छे से जानकारी प्रदान करेंगे। तो इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।